Haryana विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे प्रदेश की सियासत गरमाती जा रही है। जहां अभी कांग्रेस में सीएम डिप्टी सीएम पद को लेकर रार देखी जा रही थी, वहीं अब जीत की हैट्रिक लगाने की कोशिश में जुटी बीजेपी में भी मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री का खेल शुरू हो गया है। बीजेपी की वरिष्ठ नेत्री और रतिया से प्रत्याशी सुनीता दुग्गल ने डिप्टी सीएम पद के लिए दावेदारी ठोक दी है, जो बीजेपी के लिए सिरदर्द बन सकती है, क्योंकि जहां अभी तक पार्टी अनिल विज के सीएम पद की दावेदारी से परेशान थी, वहीं अब सुनीता दुग्गल ने भी पार्टी की मुश्किलें बढ़ा दी है। सुनीता ने जनसंपर्क अभियान के दौरान कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें बहुत मान सम्मान दिया है। दो हज़ार चौदह में जब उन्होंने राजनीतिक पारी शुरू की तो रतिया विधानसभा सीट से टिकट दिया, प्रदेश में सरकार बनने पर चेयरपर्सन बनाया, साल दो हज़ार उन्नीस में सांसद भी बनाया। अब रतिया से जिताकर भेजोगे तो डिप्टी सीएम बना देंगे। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि मीडिया वाले ये लिख दे कि सुनीता दुग्गल ने डिप्टी सीएम का दावा ठोक दिया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि रतिया विधानसभा क्षेत्र को कभी मंत्री पद नहीं मिला, इसीलिए अब रतियावासी देख ले कि उन्हें विधायक चाहिए या डिप्टी सीएम।
ਤਾਂ ਬਈ ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਦਾਅਵੇਦਾਰੀ ਠੋਕਤੀ ਹੈ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਵਾਲੀ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਏਗਾ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਲਾਂਗੇ। ਤੇ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਵਾਲਾ ਪਦ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਬਈ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਗਰਮਾ ਗਰਮ ਖਬਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸੁਨੀਤਾ ਦੁੱਗਲ ਨੇ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਵਾਸਤੇ ਦਾਅਵਾ ਠੋਕਾ।
लेकिन राजनीतिक गलियारों में ऐसी अटकलें लगाई जा रही है कि पार्टी उन्हें शायद ही सीएम पद पर बिठाए, क्योंकि सुनीता दुग्गल ने भले ही कुछ सालों में अपने सियासी कद को ऊंचा किया हो, लेकिन फिर भी पार्टी उनको इतनी बड़ी जिम्मेदारी नहीं देगी, जिसके पीछे कई वजह बताई जा रही है। गौरतलब है कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों में तिरसठ सीट से विजय होने वाली सुनीता दुग्गल का बीजेपी ने इस बार टिकट काट दिया था और उनकी जगह अशोक तंवर को चुनावी मैदान में उतारा था, क्योंकि हलके में उनके खिलाफ लोगों में काफी गुस्सा और नाराजगी देखी गई थी। इतना ही नहीं, बताया जा रहा है कि सुनीता दुग्गल का पाँच सालों में अफसरशाही स्टाइल रहा, क्योंकि वे सांसद बनने से पहले अफसर थी। ये कार्यकर्ताओं को भाया नहीं, ना ही वो कार्यकर्ताओं के बीच ज्यादा समय दे पाई। कार्यकर्ताओं से निरंतर बनाई गई दूरी और अफसरशाही स्टाइल के कारण कार्यकर्ता ही उनसे कटने लगे। ऐसे में पार्टी शायद ही उनको डिप्टी सीएम की कुर्सी पर बैठाए, लेकिन इस बात को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि वो पार्टी के वफादार सिपाहियों में से एक रही हैं। इतना ही नहीं, वो बीजेपी में सबसे मजबूत महिला नेत्रियों में से एक है। बहरहाल ये तो आने वाले समय में ही साफ हो पाएगा कि सुनीता दुग्गल हरियाणा की डिप्टी सीएम बनती हैं या नहीं।